Hello and welcome back my dear soul family. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे हैं, खुश हैं, पॉजिटिव हैं। सबसे इम्पोर्टेंट कि आप सभी बहुत ज़्यादा हेल्दी हैं एंड अपना अपना ख्याल रख रहे हैं। आज की वीडियो का टॉपिक है angel number 170। अगर ये नंबर आपको हर जगह इनकाउंटर होने लगे तो यूनिवर्स क्या कहना चाहते हैं आपसे, यही जानने वाले हैं। छोटी सी वीडियो है इसलिए बिना स्किप के देखिएगा। एंड अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करके आप भी हमारे फैमिली का पार्ट्स बन सकते हैं। एंड बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको डेली का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले एंड सबसे पहले आप वीडियो को वॉच कर पाएँ। तो शुरू करते हैं वीडियो को और जानते हैं कि जब भी आपको angel number 170 दिखता है तो यूनिवर्स स्पिरिट गाइड आपको क्या कहना चाहते हैं। इसका सबसे पहला मीनिंग यही होता है, जब भी आपको angel number दिखने लगते हैं तो ये बहुत पॉजिटिव साइन होता है। यूनिवर्स आपसे कहना चाहते हैं कि हमारी सारी शक्तियाँ आपसे कनेक्टेड हैं। अगर आपको फील नहीं होता है तो आपके लिए मैसेज है कि आपसे पॉजिटिव शक्तियाँ कनेक्ट होना चाहती हैं। तो इस चीज़ पे ध्यान दीजिए, मेडिटेशन करना शुरू कीजिए एंड पॉजिटिव शक्तियों के साथ अपना कनेक्शन बनाइए। इसका दूसरा मीनिंग, जब भी हमें angel number, कोई सा भी angel number zero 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 one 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 two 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 three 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 ऐसे ज़ीरो से लेके और जितना भी नंबर हो, अगर आपको रिपीटेड नंबर दिख रहा है तो उसे हम angel number कहते हैं। और ये न, angel number जब भी दिखता है तो आपकी लाइफ में मिरेकल लेके आता है। angel number 170 की बात करें तो ये बहुत पॉजिटिव नंबर है, क्योंकि अगर आप इस परिवार का हिस्सा हैं तो आपको पता होगा सेवन नंबर अपने आप में एक पावर है। अगर हम ज़ीरो नंबर की बात करें तो ज़ीरो नंबर न्यू बिगनिंग का साइन है। इसका मतलब यही होता है कि आपके लाइफ में कोई बड़ी नेगेटिव सिचुएशन अभी-अभी ख़त्म हुई है और अब आप नई शुरुआत करने वाले हैं। angel number वन वन का मीनिंग होता है कि आपके लाइफ में नई चीज़ें शुरू हो चुकी हैं और ये तीनों नंबर आपको दिख रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि कितना मिरेकल होने वाला है आपकी लाइफ में। आपके लिए यही मैसेज है कि आप जो भी चीज़ें अट्रैक्ट करना चाहते थे, आपको अट्रैक्शन का मतलब पता नहीं है, डोंट वरी। अगर आप अपनी कोई इच्छा पूरी करना चाहते थे, बहुत दिनों से मंदिरों में, मस्जिदों में, गुरुद्वारों में आप जाके माथा टेक रहे थे वो चीज़ें मिल नहीं रही थी, आपकी वो इच्छा पूरी नहीं हो रही थी, तो अब आपकी इच्छा पूरी हो जाएगी। अगर आपको डेली angel number 170 दिखने लगा है, ये नंबर दिखना शुरू कैसे होता है? जैसे आप फ़ोन देख रहे हैं तो उस वीडियो में आपको ये नंबर बार बार इनकाउंटर होगा। टीवी देख रहे हैं वहाँ दिख सकता है, किसी के गाड़ी के नंबर पे, फ़ोन नंबर में, कहीं भी बार बार ये नंबर दिन भर में पाँच छः बार दिख रहा है तो समझ लीजिए कि आपके लिए कोई ना कोई मैसेज है जो आपकी स्पिरिट गाइड यूनिवर्स आपको देना चाहते हैं। कई बार हम अपनी रोज़मर्रा की लाइफ में भूल जाते हैं कि हमारे लिए और कोई भी है। आप अपने पूर्वजों की पूजा नहीं करते तो प्लीज़ पहले उनकी पूजा कीजिए, उनका धन्यवाद कीजिए, क्योंकि आपको पता नहीं है आपको जो भी ब्लेसिंग मिलती है यूनिवर्स की तरफ से, वो लेके आने वाला जो पर्सन होता है वो आपके पूर्वज होते हैं। इसके बारे में अगर नहीं जानते तो अच्छे से पढ़िए, जानिए और इस चीज़ को फॉलो कीजिए। अगर आपके एंसेस्टर खुश रहेंगे तो आप ज़िंदगी में सारी चीज़ों को आकर्षित कर पाएंगे। इसलिए ध्यान से आज से आप सोने से पहले अपने एंसेस्टर का शुक्रिया अदा तो ज़रूर ही कर सकते हैं, तो आज से स्टार्ट कर दीजिए। अगर ये वीडियो आप सभी को पसंद आई है तो इसे भरपूर शेयर कीजिए। मैं भी मोटिवेट होती हूँ अगर आप लोग शेयर करते हैं। अगर आप अपने लाइफ में सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करना चाहते हैं तो इस चैनल पर law of attraction टेक्निक की वीडियो है, फेदर मीनिंग वीडियो है, angel number meaning वीडियो है, बटरफ्लाइज मीनिंग वीडियो है, बहुत सारे मंत्रों की चैंटिंग है जिससे आप अपनी लाइफ को पूरी तरह से चेंज कर सकते हैं और बेहतर से बेहतरीन की ओर ले जा सकते हैं। और अगर आप मेरे साथ कोई भी अपनी पर्सनल बात शेयर करना चाहते हैं तो मेरी इंस्टा आईडी है skywing222, वहाँ आके फॉलो कीजिए और अपनी कोई भी बात शेयर कर सकते हैं, उसका सोल्यूशन मिलेगा आपको। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी खुद का बहुत सारा ध्यान रखिए, खुद से प्यार कीजिए, खुश रहिए, हेल्दी रहिए, पॉजिटिव रहिए, मुस्कुराते रहिए। God bless you and thanks for watching. Love you all. Bye.